Hi guys, welcome back to my channel all in help and tricks. तो आज के वीडियो में आप लोगों को और एक लोन एप्लीकेशन का रिव्यू दूंगा। इस एप्लीकेशन के में Northern arc capital limited. तो किसी एक नया एप्लीकेशन है, इस एप्लीकेशन की डाउनलोडिंग है टेन के प्लस और रेटिंग है three point eight. Northern arc capital limited loan application पे लोन अप्लाई करने से पहले इस वीडियो को आप जरूर इन तक देखिएगा। इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को इस एप्लीकेशन के लोन प्रोसेस के बारे में बताऊंगा और साथ ही साथ ये बताऊंगा Northern arc capital limited loan application loan के लिए सब एप्लीकेशन है कि नहीं और आप लोगों को इस एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करना चाहिए या नहीं चाहिए। तो गाइस जरूर वीडियो को आप इन तक देखिएगा और इस टाइप के इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन पर प्रेस कीजिए ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ सबसे पहले आप लोगों को नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो गाइस चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो guys Northern arc capital limited loan application को ओपन करने टाइम पहला इंटरफेस आएगा लॉगिन का। लॉगिन करने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा और ये पे आप लोगों को दो कैटेगरी का लोन दिखने को मिल जाएगा। एक है लोन अगेंस्ट प्रॉपर्टी और एक है education loan. तो गाइस इस वीडियो में इस एप्लीकेशन से education loan पाने का प्रोसेस क्या है उसके बारे में बात करेंगे। तो education loan के नीचे आप लोगों को अप्लाई का ऑप्शन दिखने को मिल जाएगा। तो क्लिक करने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा, loan up to fifteen lakh rupees और नीचे आप लोगों को अप्लाई फॉर लोन का ऑप्शन दिखने को मिल जाएगा। तो भी क्लिक करने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा और ये पे आप लोगों को ईमेल वेरीफाई करना होगा। तो ये पे ईमेल वेरीफाई करने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा और ये पे स्कूल नेम फिल करना होगा। स्कूल नेम फिल करने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा और ये पे पहले स्टूडेंट नेम फिल करना होगा। स्टूडेंट नेम फिल करने के बाद डेट ऑफ बर्थ चूज करना होगा। डेट ऑफ बर्थ चूज करने के बाद जेंडर चूज करना होगा। जेंडर चूज करने के बाद स्कूल बोर्ड चूज करना होगा। स्कूल बोर्ड चूज करने के बाद स्टूडेंट कौन सी क्लास में पढ़ाई कर रहे हैं वही पे आपको चूज करना होगा। चूज करने के बाद नीचे आप लोगों को स्टूडेंट का आईडी कार्ड का एक फोटो अपलोड करना होगा। स्टूडेंट का आईडी कार्ड का फोटो अपलोड करने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा और ये पे लोन अमाउंट और टेनोर चूज करना होगा। लोन अमाउंट और टेनोर चूज करने के बाद नीचे कंटिन्यू का ऑप्शन दिखने को मिल जाएगा। तो क्लिक करने के बाद इस टाइप का इंटरफेस आ जाएगा और ये पे स्टूडेंट का पेरेंट्स का डिटेल्स फिल करना होगा। जैसे कि ये पे स्टूडेंट का पेरेंट्स का नेम और पैन कार्ड नंबर फिल करना होगा। फिर डेट ऑफ बर्थ चूज करना होगा। डेट ऑफ बर्थ चूज करने के बाद जेंडर चूज करना होगा। जेंडर चूज करने के बाद स्टूडेंट के साथ पेरेंट्स का क्या रिलेशनशिप है वही पे चूज करना होगा। चूज करने के बाद पेरेंट्स का इंप्लॉयमेंट डिटेल्स फिल करना होगा। इंप्लॉयमेंट डिटेल्स फिल करने के बाद फिल करना होगा bank details. Bank details fill करने के बाद आधार वेरिफिकेशन करना होगा। आधार वेरिफिकेशन करने के बाद एक सेल्फी फोटो अपलोड करना होगा। सेल्फी फोटो अपलोड करने के बाद दिखाया जाएगा कि इतना तक की लोन का एलिजिबिलिटी मिल चुका है। तो वैसे भी बात है कि अगर आप लोग Northern arc capital limited loan application पे education loan के लिए अप्लाई करते हैं और आप लोगों का डॉक्यूमेंट्स वगैरह सही है, सिबिल अच्छा है तो आप लोगों का लोन अप्रूव हो जाएगा। और लोन अप्रूव होने के बाद इस एप्लीकेशन की तरफ से आगे का जो भी प्रोसेस है जैसे कि ईएनएच ई रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करना होगा। ईएनएच और ई रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के बाद आपको जो भी लोन अमाउंट का अप्रूवल मिलेगा वो लोन अमाउंट कुछ घंटा या कुछ मिनट्स के अंदर आपका बैंक खाते में क्रेडिट हो जाएगा। तो अगर मैं हर बार बोलता हूँ कि जब भी आप लोग कोई भी लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करते हैं और आप लोगों का लोन अप्रूव हो जाता है उसी टाइम आप लोग चेकआउट कर लीजिएगा कि उस एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक इंटरेस्ट रेट और सर्विस भी लिया जा रहा है और इस एप्लीकेशन की तरफ से कितना तक की लोन कितने दिनों के लिए प्रोवाइड किया जा रहा है। तो अगर ये सारी चीज़ें चेकआउट करने के बाद ही आप लोग आगे का प्रोसेस कंप्लीट करके कोई भी लोन एप्लीकेशन से लोन ले सकते हैं। तो गाइस इस वीडियो के थ्रू आप लोगों को मैं पूरे डिटेल्स में बता दिया कि इस एप्लीकेशन पे education loan लेने का प्रोसेस क्या है। तो गाइस अभी बात है कि Northern arc capital limited loan application loan के लिए सब एप्लीकेशन है कि नहीं।
तो गाइस अभी आप लोगों को मैं Northern Arc Capital Limited loan application के बारे में प्ले स्टोर में जो वन स्टार रेटिंग रिव्यू दिया गया है वन स्टार रेटिंग रिव्यू दिखाऊंगा। वन स्टार रेटिंग रिव्यू देखने के बाद आप लोगों को अच्छी तरीके से पता चल जाएगा कि Northern Arc Capital Limited loan application loan के लिए सेव एप्लीकेशन है कि नहीं। तो अगर जैसे कि पहले रिव्यू देख सकते हैं होस्ट टाइप और इन्होंने रिव्यू पे ये कहा है कि इन्होंने इस एप्लीकेशन से लोन लिया है, लोन को रिपेमेंट कर चुका है, फिर भी इस एप्लीकेशन की तरफ से लोन क्लोज नहीं किया गया है। फिर गाइस इन्होंने सिविल स्कोर चेकआउट किया और इस सिविल स्कोर पे इस एप्लीकेशन के नाम पे ओवरड्यू पेमेंट शो हो रहा है और धीरे धीरे इनका सिविल स्कोर डाउन होता जा रहा है। नीचे और रिव्यू पे ये कहा गया कि होस्ट टाइप और उन्होंने रिव्यू पे ये कहा कि इस एप्लीकेशन की तरफ से एक भी पैसा मेरा बैंक खाते में रिसीव नहीं हुआ है, फिर भी इस एप्लीकेशन पे थर्टी वन थाउजेंड का लोन शो हो रहा है। नीचे और रिव्यू देख सकते हैं होस्ट टाइप और इन्होंने रिव्यू पे ये कहा कि इन्होंने भी इस एप्लीकेशन से लोन लिया है, लोन को रिपेमेंट कर चुका है, फिर भी इस एप्लीकेशन की तरफ से लोन को क्लोज नहीं किया गया है। फिर जब इन्होंने सिविल स्कोर चेकआउट किया तो इस एप्लीकेशन पे नाम पे ओवरड्यू पेमेंट शो हो रहा है और धीरे धीरे इनका भी सिविल स्कोर डाउन होता जा रहा है। नीचे और रिव्यू पे ये कहा गया है कि इन्होंने भी इस एप्लीकेशन से लोन नहीं लिया है, फिर भी जब इन्होंने सिविल स्कोर चेक कर रहे थे सिविल स्कोर पे इस एप्लीकेशन के नाम ओवरड्यू पेमेंट शो हो रहा है और धीरे धीरे इनका भी सिविल स्कोर डाउन होता जा रहा है। नीचे और रिव्यू पे ये कहा गया है कि इन्होंने इस एप्लीकेशन से लोन नहीं लिया, फिर भी इस एप्लीकेशन की तरफ से इनका बैंक खाते से one thousand nine hundred eighty nine rupees debit किया गया है। नीचे और भी देख सकते हैं इन्होंने रिव्यू पे ये कहा है कि इन्होंने भी इस एप्लीकेशन से लोन नहीं लिया है, फिर जब इन्होंने अपना सिविल स्कोर चेकआउट कर रहे थे सिविल स्कोर पे इस एप्लीकेशन पे नाम four thousand three hundred twenty eight rupees का एक ओवरड्यू पेमेंट शो हो रहा है। और लास्ट रिव्यू पे इन्होंने ये कहा है कि फ्रॉड Loan app लोन नहीं लिया है, फिर भी सिविल रिपोर्ट में ऐड हो गया है, लोन लिया करके बच के रहे, ये लोग आपका सिविल स्कोर खराब कर देंगे। तो guys Northern Arc Capital Limited loan application के खिलाफ आप लोगों को प्ले स्टोर में वन स्टार रेटिंग पे ऐसे काफ़ी सारे नेगेटिव रिव्यू दिखने को मिल जाएगा और हर एक रिव्यू पे साफ साफ कह दिया गया है कि Northern Arc Capital Limited loan application एक अनसेफ लोन एप्लीकेशन है। तो guys Northern Arc Capital Limited loan application के बारे में प्ले स्टोर में वन स्टार रेटिंग पे जितने सारे रिव्यू दिया गया है इस एप्लीकेशन के वन स्टार रेटिंग रिव्यू देख आप लोगों को अच्छी तरीके से पता चल गया होगा कि Northern Arc Capital Limited loan application loan के लिए सेफ एप्लीकेशन है कि नहीं। तो गाइस इसीलिए मैं हर बार बोलता हूँ कि कोई भी लोन एप्लीकेशन पे लोन अप्लाई करने से पहले प्ले स्टोर में जाकर उस एप्लीकेशन के one star rating review checkout कीजिए, यूट्यूब और गूगल पे भी उस एप्लीकेशन की रिव्यू चेकआउट कीजिए और साथ ही साथ उस एप्लीकेशन की कॉन्टैक्ट डिटेल्स चेकआउट कीजिए कि कॉन्टैक्ट डिटेल्स प्रॉपर्ली वर्क कर रही कि नहीं। तो ये सारी चीज़ें चेकआउट करने के बाद ही आप लोग कोई भी लोन एप्लीकेशन पे लोन के लिए अप्लाई करें। और एक चीज़ का अगर आप लोग कोई भी लोन एप्लीकेशन पे लोन नहीं लिया फिर भी आपका सिविल रिपोर्ट पे उस एप्लीकेशन के नाम पे ओवरड्यू पेमेंट शो हो रहा है और कैसे अगर किसी के साथ ऐसा हो रहा है कि आप लोग कोई भी लोन एप्लीकेशन से लोन लिया है, लोन को रिपेमेंट कर चुका है और उस एप्लीकेशन की तरफ से लोन को क्लोज नहीं किया गया है, फिर गए जब आप लोग अपना सिविल स्कोर चेकआउट कर रहे हैं तो सिविल रिपोर्ट पे उस एप्लीकेशन के नाम पे ओवरड्यू पेमेंट शो हो रहा है और धीरे धीरे आप लोगों का सिविल स्कोर गिरता जा रहा है। तो इस स्थिति में आप लोगों को क्या करना चाहिए, आप लोग उस एप्लीकेशन के खिलाफ जाकर एक साइबर क्राइम कंप्लेन जरूर कीजिए। और अगर साइबर क्राइम कंप्लेन ऑनलाइन कैसे करना होगा इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे उस वीडियो का लिंक दिखने को मिल जाएगा। उस वीडियो को देख के आप लोग उस एप्लीकेशन के खिलाफ एक साइबर क्राइम कंप्लेन जरूर कीजिए। और साथ ही साथ आप लोग ऐसा कीजिए कि अगर आप लोग कोई भी लोन एप्लीकेशन पे लोन नहीं लिया फिर भी सिविल रिपोर्ट पे उस एप्लीकेशन के नाम पे ओवरड्यू पेमेंट शो हो रहा है और अगर किसी के साथ ऐसा हो रहा है कि आप लोग कोई भी लोन एप्लीकेशन पे लोन लिया, लोन को रिपेमेंट कर चुका है, फिर भी उस एप्लीकेशन की तरफ से लोन को क्लोज नहीं किया गया है, फिर गाइस जब आप लोग अपना सिबिल स्कोर चेकआउट कर रहे हैं, सिबिल रिपोर्ट पे उस एप्लीकेशन के नाम पे ओवरड्यू पेमेंट हो रहा है और धीरे धीरे आप लोगों का सिबिल स्कोर गिरता जा रहा है। तो गाइस इस स्थिति में आप लोगों को क्या करना होगा, सिविल डिस्प्यूट करना होगा। सिविल डिस्प्यूट फॉर्म कैसे भरना होगा इसके रिलेटेड काफ़ी सारे वीडियो आप लोगों को यूट्यूब पे दिखने को मिल जाएगा। तो वीडियो देख के आप लोग सिविल डिस्प्यूट जरूर कीजिए। और गाइस अगर किसी को Loan app के रिलेटेड किसी भी तरह की इश्यूज या कोई प्रॉब्लम होता है तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन पे मेरा इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक दिखने को मिल जाएगा। आप लोग इंस्टाग्राम के थ्रू मेरे साथ कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो गाइस यही था इसका एक छोटा सा तो गाइस अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो जरूर इस वीडियो को लाइक कीजिए और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। तो गाइस आप लोगों के साथ मुलाकात हो रहा है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।